Hi friends, welcome to Learn Academy. और आज हम बात करने वाले हैं भारत सरकार की दी हुई नई रिक्रूटमेंट आई आ गए हैं आप सभी के लिए, जो staff selection commission combined graduation level 2020 की रिक्रूटमेंट आ चुकी है। तो सब कुछ इसके बारे में बताऊंगा कि कैसे आप अप्लाई करेंगे, कब से इनके ऑनलाइन एप्लीकेशन है, कब लास्ट डेट है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो वीडियो को मस्ट एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा न देरी करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो गाइस ये रहे मेरे पास कंप्लीट नोटिफिकेशन SSC CGL examination 2020 की। तो इसके माध्यम से आपको कंप्लीट डिटेल्स आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को मस्ट एंड तक देखिएगा। तो सबसे पहले हम जान लेंगे हमारे डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन की कब है और लास्ट डेट कब है। तो 29 दिसंबर 2020 से लेकर स्टार्ट हो चुके हैं आवेदन प्रक्रिया और ये सीधा 31 जनवरी 2021 तक चलेंगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो आप पेमेंट कर सकते हैं ऑनलाइन फीस की वो 2 फरवरी तक पे कर सकेंगे और जो ऑफलाइन पे करना चाहते हैं वो 4 फरवरी तक पे कर पाएंगे। टाइम यहाँ पे 11:30 बजे के अंदर आपको जो है पे करना पड़ेगा। इसके बाद जो सीबीटी के एग्जाम होंगे उसकी यहाँ पर, तो यहाँ पे एग्जाम आप देख सकते हैं 29 मई 2021 से लेकर 7 जून 2021 के बीच में होंगे। यहाँ पर मे बी यहाँ पे डेट में चेंजेस हो भी सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड पेपर होंगे, डिस्क्रिप्टिव पेपर जो होते हैं, उसकी अभी डेट यहाँ पर अनाउंस नहीं किए हैं। और ये भी बता देते हैं कौन-कौन से पोस्ट की यहाँ पर वैकेंसीज आए हैं, जो कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल, जो फॉर्म वेरियस, जो जितने भी सारे ग्रुप बी और ग्रुप सी की जो डिपार्ट पोस्ट होते हैं उसकी यहाँ पर वैकेंसीज आए हुए हैं। अभी मैं आपको बता दूंगा कि कौन-कौन से ग्रुप बी और कौन-कौन से ग्रुप सी के पोस्ट हैं। तो यहाँ पर गाइज आप देख ही पा रहे हैं जो पे लेवल कमीशन की यहाँ पे सैलरी आप देख सकते हैं फोर्टी सेवन सिक्स थाउजेंड से लेकर वन लाख फिफ्टी वन थाउजेंड तक यहाँ पे जा सकती हैं। तो इनकी यहाँ पे देख सकते हैं assistant audit officer, assistant account officer. तो यहाँ पे बता दूं ये सब सारे ही ग्रुप बी के पोस्ट्स हैं और यहाँ पे जो एज लिमिट यहाँ पे इन सब पोस्ट्स के लिए 30 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं assistant section officer, assistant section officer यहाँ पे मिनिस्ट्रियल पोस्ट की लेवल में है। यहाँ पे इनकी भी जो एज यहाँ पे बैरियर दिए गए हैं 20 से लेकर 30 साल के बीच होने चाहिए असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर्स की। और जो यहाँ पे दिए हैं मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की, ये 20 से लेकर 30 साल तक यहाँ पे एज लिमिट यहाँ पे दिए गए हैं। तो यहाँ पे पोस्ट जो है आप देख सकते हैं ये सब सारे ही जो पोस्ट हैं वो बी ग्रुप के हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप assistant superintendent, divisional accountant, sub inspector, ये सब सारे ही यहाँ पे जो है 30 साल से ऊपर नहीं जाने चाहिए। वेरियस डिपार्टमेंट के लिए, वेरियस पोस्ट के लिए अलग-अलग एज यहाँ पे दिए गए हैं।
हर बी ग्रुप के जो पोस्ट हैं उसकी अलग पे कमीशन लेवल है, अलग अलग सैलरी इनके ऊपर दिए गए हैं। ये नोटिफिकेशन मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डाउनलोड करके इसे और आसानी से देख सकते हैं। तो जो ऊपर मैंने आपको बताया वो बी ग्रुप के थे, ये सब सारे सी ग्रुप के हैं। तो सी ग्रुप में आप देख सकते हैं ऑडिटर है, यहाँ पे अकाउंटेंट है, यहाँ पे विभिन्न प्रकार के जो पोस्ट आप डिपार्टमेंट्स देख सकते हैं। इनकी ले सैलरी जो है पे कमीशन की लेवल फाइव की तरह से दी जाएंगी। और एज की बात करूं सी ग्रुप के तो कम से कम 18 से लेकर 27 साल के बीच में आपको होना ज़रूरी है, तभी आप ग्रुप सी के लेवल में जो है अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद जो फोर लेवल कमीशन पे है यहाँ पे, जैसे कि टैक्स असिस्टेंट, सब इंस्पेक्टर और सीनियर सेक्रेटरियल की यहाँ पे देख सकते हैं। एज यहाँ पे सेम 18 से लेकर 27 के बीच होना आपको ज़रूरी है। गाइस यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वही मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए आपको सिटीजन ऑफ इंडिया होना ज़रूरी है। आप नेपाल के हो, भूटान के हो, कोई बात नहीं, आप अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन दी जाती है एसएससी की, जैसे कि एससी एसटी के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए तीन साल, पीडब्ल्यू के लिए दस साल, वैसे ही यहाँ पे दी। देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जान लेते हैं। अगर आप असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और या असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर के करना चाहते हैं तो कम से कम आपको बैचलर डिग्री करना होगा किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी से। इसके बाद अगर आप डिजायरेबल क्वालिफिकेशन पूछें तो सीए यानी charter accountancy, cost management accountancy, company secretarial और मास्टर डिग्री आपको कॉमर्स के फील्ड में करना होगा, या बिजनेस स्टडी में, या आप एमबीए किए हैं फाइनेंस से या बिजनेस इकोनॉमी में किए हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर जूनियर जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के लिए कम से कम आपको बैचलर डिग्री लेना होगा किसी भी यूनिवर्सिटी से। इसके साथ साथ 60% आपकी मैथ में होनी चाहिए आपकी ट्वेल्थ के क्लास में। इसके बाद अगर आप बैचलर डिग्री किए हैं अगर स्टैट्स को स्टैट सब्जेक्ट लेकर तो भी आप एलिजिबल हैं। इसके बाद बाकी जितने भी सारे जो पोस्ट मैंने आपको बताया उसके लिए बस आपको ग्रेजुएशन की डिग्री लेना है किसी भी यूनिवर्सिटी से। इसके बाद गाइस अब अप्लाई कैसे करेंगे, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ S S C dot N I C T dot in के वेबसाइट में जाके अगर आप पहली बार वहाँ पर विजिट कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर्ड अकाउंट करना होगा। अगर आप इससे पहले भी अप्लाई कर चुके हैं तो आशा करता हूं आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। आप आसानी से अपना रजिस्टर्ड नंबर दे के, पासपोर्ट दे के आप आसानी से जो है अपना फॉर्म को फिलअप करते हैं। अगर कोई भी प्रकार की अगर आपको समस्या है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपके हेल्प करने की हमेशा कोशिश करते हैं। और एग्जामिनेशन स्कीम यहाँ पे कम से कम आपको यहाँ पे चार एग्जाम देनी पड़ेगी। पहले C B T one, C B T two, इसके बाद थर्ड जो होंगे वो पेन पेपर मोड में होंगे, आपके डिस्क्रिप्टिव लेटर में होते हैं। और फोर्थ वाले में यहाँ पे जो डेटा एंट्री स्किल की टेस्ट और कंप्यूटराइज आपकी देखी जाती है, किस तरीके से आपको कंप्यूटर नॉलेज है। इसके बाद इस जो सीबीटी होते हैं उनमें अगर सब्जेक्ट्स पूछें तो यहाँ पे रीजनिंग, जीके वगैरह होते हैं, एप्टीट्यूड होते हैं। इसके बाद इंग्लिश कंप्रीहेंशन मस्ट होना ज़रूरी है। कम से कम आपको सभी क्वेश्चन यहाँ पे 25 करके हर एक में से क्वेश्चंस रहेंगे और लगभग 50 मार्क्स की आपको हर एक सब्जेक्ट से रहेंगे और टाइम जो है आपको वन आवर दिए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप पेपर देख सकते हैं कौन से पेपर में कितना ही है, आप डाउनलोड करके आप आसानी से इसे देख सकते हैं। बाद यहाँ पे सिलेबस भी दे दिए गए हैं कि कौन से चीज़ में कौन से सिलेबस यहाँ पे आप देख लीजिएगा गाइस, ठीक है। देखिए सिलेक्शन मोड पूछेंगे तो कम से कम यहाँ आपको जो पहला सीबीटी होगा कम से कम आपको यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए 30%, ओबीसी और ईडब्ल्यू के लिए 25% और अदर के लिए 20% लाना ही पड़ेगा सिलेक्शंस के लिए। चलिए, तो आशा करता हूँ यही सब कुछ इंपॉर्टेंस विषय थे जो आप समझ गए होंगे। लेकिन अभी भी कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी डाउट हुआ तो आप कमेंट करके हमें बताइए, हम कोशिश करेंगे आपका हेल्प करने का और आपके कमेंट का रिप्लाई देने के लिए। तो चलते मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।